Hello friends, a very welcome to all of you to our channel. Today in this video I am going to provide you books for M N S because many of are you commenting कि मैम बुक कौन सी पढ़ें M N S के लिए, कौन सी prefer करें English, G K and science के लिए। So in this video I am going to provide you the book list, but before getting start with this session let me clear one thing कि M N S के लिए कोई भी स्पेसिफिक एक बुक नहीं है जिसे मैं आपको बता दूं और आपका M N S clear हो जाए उसे पढ़ने के बाद, ठीक है। तो M N S के लिए कोई भी स्पेसिफिक बुक नहीं है and the book that is Sura publication की जो M N S की बुक है that is not I think for M N S preparation because उसमें से कुछ नहीं आता है। लास्ट ईयर मैंने पूछा था बच्चों से और इस बार भी बच्चों से मैंने उसके रिव्यूज़ मांगे, they said कि इसमें से कुछ नहीं आता है M N S से रिगार्डिंग, ठीक है। और जिन बच्चों ने two thousand eighteen, nineteen and twenty, ठीक है, एग्ज़ाम दिया होगा उन्हें पता होगा कि इसमें से कितना फंसता है और कितना नहीं फंसता, ठीक है। This is frankly speaking, उसमें से कुछ नहीं आता है, ठीक है, उस बुक को मत लेना। Then in this video English में सबसे पहले जो मैं आपको बुक प्रेफर करूँगी that is from Plinth to Paramount. And why I am preferring this book, क्योंकि ये मैंने भी पढ़ी है इस बुक से, इसलिए मैं अपना खुद का रिव्यू दे रही हूँ कि ये बुक है बहुत बेस्ट जनरल इंग्लिश के लिए, ठीक है। और इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जो M N S के जो टॉपिक्स है सेम टॉपिक इसमें दे रखे हैं, like that is preposition, articles, conjunctions, ठीक है, active passive voice and direct and indirect speech. Even more जो भी M N S से रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं इंग्लिश में वो सारे इसमें दे रखे हैं, ठीक है। एंड जो टॉपिक्स मैंने आपको जो बुक प्रोवाइड की थी, सिलेबस प्रोवाइड किया था सॉरी, तो जिन बच्चों ने वो सिलेबस नहीं देखा एक बार वो सिलेबस देख लेना, वहाँ से आप कॉपी कर सकते हो, क्योंकि वो सिलेबस जो मैंने आपको प्रोवाइड किया है वो मैंने खुद से प्रोवाइड किया है लास्ट थ्री इयर्स के एक्सपीरियंस पर बेस्ड। जो टॉपिक्स आए हैं last three year M N S में वो सारे टॉपिक्स उसमें मेंशन किए हैं, तो आप उस वीडियो को देख लेना। वीडियो का जो लिंक है वो आपको आई बटन में मिल जाएगा, ठीक है, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो चैनल के। So from Plinth to Paramount, this is one of the most important book for your preparation, ठीक है। एंड इसका जो मैं आपको फ्रंट दिखा दूँ ये कैसा है, this is from Plinth to Paramount. And इसकी एक एक और खासियत है इस बुक की कि सारे टॉपिक्स M N S से रिलेटेड तो हैं, but the second most important कि जो भी टॉपिक इसमें दे रखे हैं उसके एंड में उस टॉपिक के रिगार्डिंग सारे क्वेश्चंस, मतलब hundred to one fifty questions आपको मिल जाएंगे उस टॉपिक से रिगार्डिंग। तो इससे आपको क्या होगा, वो टॉपिक्स एक तो कंसाइज्ड वे में दे रखा है तो बहुत जल्दी आपका वो टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, whether it is your articles, preposition, conjunction, active passive, ठीक है, जो जो भी टॉपिक है, मतलब सिनोनियम्स एंटोनियम्स भी दे रखे हैं, then one word substitution, idiom and phrases, जितने भी टॉपिक्स दे रखे हैं पहले उनको पढ़ाया है शॉर्ट में और बहुत ईजी वे में, और उसके बाद उसके एक्सरसाइज भी दे रखी है आपको एम सी क्यू फॉर्म में। तो this is one of the best book I think for your M N S preparation.
Then the next book is Objective, जो जनरल इंग्लिश की है, that is S P Bakshi की। तो ये भी अच्छी बुक है, बट the thing is कि फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट जो बुक है, this is, इसके नाम से ही पता चल रहा है फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट, मतलब बेसिक से और थोड़ा मीडियम लेवल तक इस बुक में आपको बताया है। लेकिन जो एस पी बख्शी बुक है इसमें एक प्रॉब्लम है कि जो भी आप में इसमें टॉपिक देखोगे तो टॉपिक तो सारे मिल जाएंगे एम एन एस से रिलेवेंट जो एम एन एस में आते हैं, बट इस बुक में एक प्रॉब्लम है कि ये जो बुक है, जो भी टॉपिक इसमें कराया है वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड वे में है। मतलब आप इसे देख लो, इसमें लिखा भी है कि ये जो बुक है वो इन एग्जाम्स के लिए है, N D A, C D S, ठीक है, T G T exam, M B A, hotel management, तो ये थोड़ा हाई लेवल कंपटीशन के हो जाते हैं, तो इसमें आप मैं प्रेफर नहीं करूँगी इस बुक को, but still I am why rating this book, क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम, एक एक अच्छी बात ये है कि बेशक इसमें जो टॉपिक्स है वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड दे रखे हैं, ठीक है। ये बुक है मेरे पास, दोनों बुक्स हैं मेरे पास, तो मैंने जनरली इससे पढ़ा था फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट से, जो जनरल टॉपिक्स हैं, जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, सारे टॉपिक्स मैंने इसी से किए हैं और सारे टॉपिक्स इसमें दे रखे हैं, ठीक है। लेकिन ऑब्जेक्टिव से फिर मैंने इसमें ऑब्जेक्टिव्स अगर आपने एक बार ये कर लिए फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट, तो आप फिर इसके जो ऑब्जेक्टिव एक्सरसाइज है जो एम सी क्यू फॉर्म में दे रखी है उसे आप सॉल्व कर सकते हो। तो इसलिए ये थोड़ी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है कि हाँ, हमने हमें जनरल इंग्लिश आती है, अब हम नॉर्मल क्वेश्चंस कर सकते हैं, तो थोड़े हाई लेवल के क्वेश्चंस ट्राई कर सकते हो। और एक और इम्पॉर्टेंट बात है इसमें ये है कि अगर आपने फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट एक बार कर ली है तो फिर आपको हाई लेवल के क्वेश्चंस भी करने हैं, because आपको पता है जो एम एन एस का एग्ज़ाम का जो लेवल है वो ईयर वाइज ईयर बढ़ता जा रहा है, क्योंकि जैसा टू थाउजेंड एटीन में था वैसा टू थाउजेंड ट्वेंटी में नहीं आया ऐसे एग्ज़ाम, तो लेवल भी इंक्रीज़ हो रहा है, तो उसके बेसिस पे भी आपको ध्यान रखना है कि कुछ जनरल से थोड़ा हार्ड इंग्लिश लेके चलनी है। And most important is idiom phrases, जो कि बहुत ही ज़्यादा आउट ऑफ the box आते हैं, सबको पता है, ठीक है। Okay, then next is your general knowledge. तो जनरल नॉलेज के लिए why I am focusing most on English and G K, क्योंकि यही एक ऐसे टॉपिक्स हैं जिनमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है ज़्यादातर बच्चों को, क्योंकि uh, जो एम एन एस है वो टेंथ एंड ट्वेल्थ के, सॉरी इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ से जो बायो पास आउट होते हैं तो उनके लिए है, तो बायो स्टूडेंट के लिए ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती साइंस में, ठीक है। उन्होंने बायो के और even most questions are from bio, तो इसलिए इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है साइंस में। बट जो ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वो that is G K and English, ठीक है। तो इसलिए मैं जीके एंड इंग्लिश पे ज़्यादा फोकस कर रही हूँ। तो जीके के लिए आ, मैंने एज सच कोई बुक प्रेफर नहीं की थी, फ्रैंकली स्पीकिंग ऐसा सच मैंने कोई जीके के लिए बुक नहीं खरीदी है। But if you are asking me कि जीके के लिए कौन सी बुक बेस्ट है, तो I think Lucent से बेस्ट अरिहंत की है, तो I prefer Arihant, because Arihant से रिलेटेड मतलब जब हम एग्ज़ाम देने गए थे तो एक बच्चे ने बताया था कि अरिहंत जो है वो बेस्ट है ल्यूसेंट से, क्योंकि अरिहंत में भी सेम ऐसा ही कुछ कंटेंट है जैसा फ्रॉम प्लिंथ टू पैरामाउंट का जो कंटेंट का स्ट्रक्चर है, मतलब कंसाइज्ड वे में टॉपिक वाइज दे रखा है और उसमें इसकी एक्सरसाइज भी दे रखी है। तो Arihant is best for your static G K, मतलब यहाँ पर मैं स्टैटिक जीके लेके चल रही हूँ, ठीक है। ल्यूसेंट ल्यूसेंट मैंने प्रेफर नहीं की थी, इवन मैंने एक दो टॉपिक्स ही से पढ़े हैं, तो मुझे नहीं पता ल्यूसेंट कैसी है, इतनी अच्छी तो नहीं है, but Arihant is best for your general knowledge, ऐसा मुझे लगता है। Then अगर आप बुक भी एक बार को नहीं पढ़ते हो, ठीक है, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है एम एन एस के लिए। The most important thing is आपको जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर हैं वो करने हैं, और मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं two thousand eighteen, nineteen and twenty के M N S previous year questions. तो this is must for your M N S preparation and specially उन बच्चों के लिए जो M N S two thousand twenty one में फर्स्ट टाइम एम एन एस के एग्ज़ाम देंगे, तो उनको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि एम एन एस में क्वेश्चंस किस टाइप के आते हैं, ठीक है। Because mostly बच्चे ये रह, रहता है उन्हें कि भाई उसमें तो साइंस ही आती होगी एम एन एस से, एम एन एस के एग्ज़ाम में, तो ऐसा नहीं है, इंग्लिश और जी के भी आती है और वो कैसी किस लेवल की आती है ये आपको देखना चाहिए, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है एम एन एस के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये पूछते हैं कि एम एन एस के क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर रिपीट होते हैं या नहीं। ऑब्वियसली रिपीट होते हैं। टू थाउजेंड ट्वेंटी के एग्जाम्स में भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे जो दो हज़ार अठारह और उन्नीस से आए थे, ठीक है। Then the most important is this one, defence exams. आपके जो डिफेंस एग्ज़ाम्स जो होते हैं N D A, C D S, ठीक है, एस एस सी आर्मी के थ्रू एंट्री जो होती है, तो जितने भी डिफेंस एग्ज़ाम हैं, स्पेशली जो सी डी एस के जो ओ टी ए एग्ज़ाम्स होते हैं उनके क्वेश्चन ज़रूर करना, क्योंकि ओ टी ए का जो सिलेबस है that is similar to M N S. M N S का जो सिलेबस है that is similar to C D S O T A, because O T A का जो सिलेबस है उसमें science, general knowledge and English, ये तीनों सब्जेक्ट्स आते हैं जो as such M N S में भी आते हैं। बट the difference is कि जो ओ टी ए, जो C D S O T A exam है वो थोड़ा हाई लेवल का होता है, but no problem, M N S का भी जो एग्ज़ाम है अब थोड़ा डिफिकल्टी होगा, अब से ईजी तो होने नहीं वाला, तो इसलिए I prefer कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिफेंस के जितने भी एग्जाम्स में आते हैं, इवन एफ कैट, ठीक है, क्योंकि एफ कैट की भी मैंने क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, जो दो हज़ार बीस के तीन, चार और पाँच अक्टूबर को जो M N sorry F CAT के एग्ज़ाम हुआ था उसके मैंने दो वीडियोस प्रोवाइड कर दिए हैं, part one and part two, उसे देख लेना, इंपॉर्टेंट है वो क्वेश्चंस। तो जितने भी क्वेश्चंस हैं जो डिफेंस एग्जाम्स में आए हुए हैं वो इंपॉर्टेंट है। Not only defence exams, जो सेंट्रल लेवल के जितने भी एग्जाम्स होते हैं that is S S C, C H S L और S S C M T S, तो ये भी क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो, this that is most important for your preparation, क्योंकि आप एक कंटेंट पर अगर स्टिक हो जाओगे और कंटेंट पढ़ोगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि क्वेश्चंस किस टाइप के आने वाले हैं। But if you trying to solve the questions तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट बेनिफिशियल होगा आपके एम एन एस की प्रिपरेशन में, ठीक है।
तो जनरल नॉलेज का ये हो गया, इंपॉर्टेंट है, आपको ये दो बातें याद रखनी है, previous year questions must solve करके जाना है। एंड डिफेंस एग्जाम्स जितने भी होते हैं साल में दो बार होते हैं, ठीक है, साल में एक बार होते हैं, उन सारे एक बार उनको देख लेना, ठीक है, क्योंकि उनमें जो सिलेबस है वो सिमिलर है, एम एन एस के जैसा ही है, और काफ़ी सारे क्वेश्चंस इनमें एक दूसरे एग्जाम्स में दे भी देते हैं, ठीक है। ये आपने सुना भी होगा कि डिफेंस के एग्जाम एक दूसरे एग्जाम्स में आ जाते हैं, एफ कैट का सी डी एस में दे देंगे, सी डी एस का एन डी ए में दे देंगे, तो ऐसे करके। तो ये एक अरिहंत की जनरल नॉलेज की है, and this is Lucent and I prefer your Arihant for M N S. Next is current affair. See guys, current affair के लिए then again I am saying current affair के लिए आप मंथली करंट अफेयर करो, ठीक है। मंथली करंट अफेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड कोई सा भी यूट्यूब चैनल देख लो जिससे आपको अप्रोप्रिएट लगे, कंटेंट अच्छा हो, तो उससे आपको मंथली करंट अफेयर करने हैं। एंड इसके एक फ़ायदा भी है कि एक तो आपको मंथली करंट अफेयर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो आपके मंथ में कवर हो जाएंगी, उसके आप नोट्स बना लो और उनको बार बार रिवाइज़ करो। मतलब वीडियो देखने के लिए आपको बार बार टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। फिर एक बार अपने नोट्स बनाओ मंथली करंट अफेयर के और उन्हें मंथली वाइज रिवाइज़ करते जाओ, ठीक है। तो जो भी important, again I am saying कि मैं भी आपको ये नहीं बोलूँगी कि इस यूट्यूब चैनल से कर लो या उस यूट्यूब चैनल से कर लो, ठीक है। This is bias nature, तो मैं ये नहीं चाहती, आप किसी भी यूट्यूब चैनल से कर सकते हो जो भी मंथली करंट अफेयर प्रोवाइड कर रहे हैं, जो आपको अच्छा लग रहा है उसी से देखो, ठीक है, जिससे समझ में आ रहा है उससे देखो अपना और अपने नोट्स बनाओ, ठीक है। ये मैंने आपको कुछ ऑप्शंस प्रोवाइड करे हैं बेसिकली करंट अफेयर्स के लिए, बट ऑप्शंस हैं इसका मतलब ये नहीं आपको ये फॉलो करने हैं, it up to you कि आपको क्या अच्छा लगता है करना। बट न्यूज़पेपर के बारे में एक चीज़ बता दूं मैं, newspaper reading is a good habit, but if you are preparing for M N S तो आपको इतना डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। You are you are not preparing for U P S C level, तो आपको you newspaper daily पढ़ना है। And the most important thing is, अगर आप न्यूज़पेपर डेली पढ़ रहे हो तो उसमें एक प्रॉब्लम है कि एम एन एस में जो करंट अफेयर के क्वेश्चन आते हैं, ऐसा नहीं है वो आपको पूरा जो करंट अफेयर लेवल, मतलब वन फिफ्टी क्वेश्चंस आपके करंट अफेयर बेस्ड होते हैं, ठीक है, या फिर करंट अफेयर कम स्टैटिक होती है तो स्टैटिक के आपके क्वेश्चंस वहाँ से मिल जाएंगे, ऐसा भी नहीं है, okay. And the second most important जो प्रॉब्लम रहती है न्यूज़पेपर में कि uh, अगर आप मंथली करंट अफेयर करते हो तो आपको you know पूरा निचोड़ मिल रहा है एक मंथ का, कि जो जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ हुई है उस मंथ में वो आपको मिल रही है एक जगह, तो वो बेटर है ना। और आप अगर day to day current affair कर रहे हो, ठीक है, तो उसमें क्या है, कुछ न्यूज़ ऐसी हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है मे बी, ठीक है, तो वहाँ पर फिर आपको टाइम वेस्ट होगा। तो इसलिए I prefer monthly current affair, do monthly current affair and you know time wise करो, एक भी मंथ का छूटना नहीं चाहिए। डेली आपको हर मंथ का, सॉरी जितना भी मंथ एंड होता है तो उसके करंट अफेयर जब भी उस जिसी भी चैनल से आप करते हो उससे अच्छे से वो करंट अफेयर्स के जो मंथली है वो कंप्लीट करो।
ये news app and online website, these are again options. I am not telling you to follow these also, but the most important I said कि आप यूट्यूब uh, से करो। And not only YouTube, I think जो बुकलेट आती है मंथ वाइज करंट अफेयर्स की, वो भी आप प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप आप क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे मैंने बच्चे देखे हैं जिन्हें यूट्यूब या फिर ऑनलाइन स्टडी ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं लगती है, प्रेफरेबल नहीं लगती है, तो that is up to you कि आप किस मोड को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हो या आपके लिए कौन सा अप्रोप्रिएट मोड है पढ़ने के लिए, ठीक है। एंड the most common जो क्वेश्चन है करंट अफेयर से रिलेटेड कि कहाँ से कहाँ तक के करंट अफेयर करने हैं, तो see guys, I am answering this question in this video and please I will suggest you, ये तो मेरे को स्टार्टिंग में बोलना था कि कंप्लीट वीडियो देखो, क्योंकि फिर अगेन तुम कमेंट में बोलते हो कि क्या पढ़ना है, कहाँ से कहाँ तक के करंट अफेयर पढ़ने हैं। तो सी गाइज, अब सुन लो एक बार। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका एम एन एस के exam March two thousand twenty one में होगा, ठीक है, for example I will just giving you an example कि अगर आपका एम एन एस के एग्ज़ाम दो हज़ार इक्कीस में होता है मार्च के, तो आपको करंट अफेयर मार्च दो हज़ार बीस, ठीक है, एक साल हो गया, मार्च दो हज़ार बीस दस बीस से आपको फरवरी दो हज़ार इक्कीस के करंट अफेयर तक करने हैं, मंथली करंट अफेयर जो मैं बोल रही हूँ वो करने हैं, ठीक है। अब इसमें भी इम्पॉर्टेंट क्या है कि आपको फरवरी से लास्ट सिक्स मंथ्स के तो करंट अफेयर मस्ट करने हैं जो इम्पॉर्टेंट है, सारे जितने भी हेडलाइंस इंपॉर्टेंट बनती हैं स्टेट एंड सेंट्रल लेवल की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो वो आपको करनी है। और जो मार्च के और फरवरी तक के जो करंट अफेयर्स हैं ओवरऑल, वो आपको स्टैटिक भी लेके चलना है, ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा कि करंट अफेयर से ही जीके बनती है ना। अगर करंट अफेयर में, अगर करंट में कोई प्लेस न्यूज़ में है या कोई जी I tag या कोई प्रोडक्ट न्यूज़ में है या कोई मॉन्यूमेंट न्यूज़ में है, तो वो आपकी स्टैटिक बन जाती है। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल अभी काजीरंगा न्यूज़ में है क्योंकि पैंडेमिक की वजह से वहाँ पर टूरिस्ट कम रह गए हैं, ठीक है, और प्राइजेस भी लो कर दिए हैं पैसेंजर्स के लिए, तो ये सब जो न्यूज़ में है। फॉर एग्जांपल अगर आपसे पूछ लिया काजीरंगा कहाँ है, तो काजीरंगा से related Nameri and Manas national park भी है असम में, तो ये सब चीज़ें स्टैटिक में है, बट वो करंट से ही ली गई है ना, करंट में जो चीज़ें न्यूज़ में होती है वो स्टैटिक बन जाती हैं, तो करंट को पैरेलली लेके चलना है आपको स्टैटिक के साथ। Okay, I think current affair का आपका जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो गया होगा। अगर मार्च में एग्ज़ाम होता है तो मार्च दो हज़ार बीस से फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक के आपके करंट अफेयर होंगे, और लास्ट सिक्स मंथ्स के तो आपको सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर करने हैं डे टू डे, सॉरी जो मंथली इंपॉर्टेंट है वो। एंड अगर आप डे टू डे फॉलो कर सकते हो तो वो भी अच्छा है। अगर आपके पास टाइम है, आपको लगता है आपके करंट अफेयर वीक है, तो आप डे टू डे करो, नो प्रॉब्लम, क्योंकि डे टू डे में ऐसा होगा कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी स्टैटिक भी कंप्लीट होती रहेगी, सी एम एन जो यूनियन मिनिस्टर्स है वो।
Okay, then next is your science. तो साइंस का तो एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है, साइंस सबने एलेवेंथ एंड ट्वेल्थ साइंस से ही किया है। जो एम एन एस के एग्ज़ाम दे रहे होंगे तो उनके लिए साइंस में प्रॉब्लम इसलिए नहीं आती है क्योंकि जो साइंस वाले बच्चे हैं उनके लिए जो बायो है, क्योंकि वैसे भी ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, जी के एंड इंग्लिश तो पूरी आती है फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स की, लेकिन जो फिफ्टी मार्क्स की साइंस आती है उसमें ऑलरेडी डिवीजन हो जाता है बायो, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में। And bio is must for you, क्योंकि बायो तो बहुत ज़्यादा मेन पार्ट है और ज़्यादा मार्क्स की भी आती है, तो इसलिए प्रॉब्लम नहीं होती बायो में। फिजिक्स केमिस्ट्री भी नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन आते हैं। ओके, तो बायो के लिए एंड केमिस्ट्री के लिए तो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी enough है। एंड अगर आप पहली बार एन सी ई आर टी पढ़ोगे, कुछ बच्चे हैं जो पहली बार एन सी ई आर टी पढ़ेंगे, ट्वेल्थ अपेयरिंग, इलेवेंथ अपेयरिंग है, इलेवेंथ में है या फिर ट्वेल्थ में इस साल, सॉरी, तो I suggest कि अपना बोर्ड का तो पढ़ते रहो, बट साथ ही साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो। जिस भी चैप्टर को आप पढ़ रहे हो उस चैप्टर के क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करो एम सी क्यू फॉर्म में, क्योंकि एम सी क्यू फॉर्म में वो क्वेश्चन आपके क्या हो पता एम एन एस में आ जाएँ, और एम एन एस में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं जो बेसिक रहते हैं। Then physics के लिए I suggest कि एन सी ई आर टी तो इम्पॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिजिक्स के लिए आप बेसिक क्वेश्चंस कर सकते हो। बेसिक इन the sense जो बेसिक फॉर्मूले पर बेस्ड है, ठीक है, काइनेमेटिक्स में जो बेसिक फॉर्मूले लग रहे हैं, फ्रिक्शन में जो बेसिक फॉर्मूले लग रहे हैं, then your lens वाला जो ऑप्टिक्स जो यूनिट है उसमें जो बेसिक फॉर्मूलेज हैं, जो बेसिक वन लाइनर क्वेश्चंस हैं, जो बेसिक क्वेश्चंस हैं वो आपको इंपॉर्टेंट है फिजिक्स के लिए, ठीक है। तो बायो एंड केमिस्ट्री के लिए आप N C E R T prefer करोगे इलेवेंथ ट्वेल्थ ट्वेल्थ की, एंड फिजिक्स के लिए बेसिक क्वेश्चंस। ये इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की बायो की मैंने आपको बुक का फ्रंट पेज भी दिखा दिया है, ठीक है। Then next if you want to know my strategy की मैंने कैसे प्रिपरेशन की थी, uh, तो ये आप इस वीडियो को देख सकते हो, uh, ठीक है। लिंक आपको फिर आई बटन में मिल जाएगा, that is track to crack M N S. And if you want to follow this Telegram channel तो search M N S prep on our Telegram on your Telegram app, तो वहाँ पर आप इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और ये जो वीडियो है ये मैंने आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दी है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे कि स्ट्रेटजी क्या है एम एन एस को क्लियर करने के लिए, my strategy and how to prepare for M N S twenty twenty one. तो अगर आपको अपडेटेड इस पर वीडियो चाहिए कि एम एन एस के लिए प्रिपरेशन कैसे करें तो I will provide you, but at last I want to speak one thing only कि कोई सी भी बुक से पढ़ो, एम एन एस के लिए कोई भी स्पेसिफिक बुक नहीं है। इंग्लिश अलग है, जी के अलग चलता है, करंट अफेयर अलग चलती है, साइंस अलग चलती है। तो तीनों ही सब्जेक्ट ऐसा नहीं है कि आपको एक मैं बुक बता दूँ उसमें से आप पढ़ के चले जाओ और आपका एम एन एस क्लियर हो जाएगा। तो एम एन एस के लिए कोई भी स्पेसिफिक बुक नहीं है, तो बुक कोई सी भी पढ़ो, पढ़ना तुम्हें ही है, ठीक है। चाहे फिर आप यूट्यूब से पढ़ो, बट हाँ ऐसा है कि यूट्यूब से कुछ ऐसी वीडियोज़ हैं जो आपको हेल्प करेंगी लर्न करने में, तो वहाँ से आपको प्रॉफिट हो सकता है, डेफिनेटली प्रॉफिट होगा, ठीक है।
So I think this is end of the video, and आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ठीक है। That's all for today. अगर आपको कोई भी डाउट है regarding this book issue and M N S preparation से रिलेवेंट इशू, तो you can comment me in the comment box. Okay, thank you.